Hello दोस्तों, Physics Wonderland यूट्यूब चैनल पर आपका फिर से स्वागत है। आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें हम डिस्कशन करेंगे Vectors के बारे में, और इसमें हम पढ़ेंगे आज Resolution of vectors क्या होता है उसके बारे में स्टडी करेंगे, वही होगा आज का लेक्चर। लेकिन उससे पहले हमें कुछ चीज़ें समझनी होंगी जिससे Resolution of vectors क्या होता है, कैसे उसका किया जाता है, वो हमें क्लियर हो जाए। हम प्रॉब्लम से स्टार्ट करेंगे जिससे हमें प्रॉब्लम क्लियर हो जाए। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर जिसमें हम पढ़ेंगे Vectors ऑफ रिजोल्यूशन। तो स्टार्ट करें। वेक्टर टॉपिक था, क्या था? वेक्टर, Vectors, और इसमें हम क्या पढ़ेंगे? Resolution, Resolution of vectors. ठीक है, अब इसके लिए हमें क्या चीज़ पता होनी चाहिए। हमने लास्ट लेक्चर वीडियो पढ़ा, देखा, उसमें हमने पढ़ा Unit vector and position vector. उसमें हमने क्या यूज किया था? हमने यूज किया था उसमें डायरेक्शन एक्स और वाई एक्सिस, ये ओरिजिन हमने माना था, ये हमने यूज किया था कि Unit vector एक्स डायरेक्शन में हम आई कैप यूज करते हैं, वाई डायरेक्शन में जे कैप यूज करते हैं, और जेड डायरेक्शन में मान लो जेड डायरेक्शन भी हो तो उसमें हम क्या यूज करते हैं, के कैप का यूज करते हैं। लेकिन अब हमें मान लो कि डायरेक्शन जो दे रखी है वो एक्स वाई के अकॉर्डिंग नहीं दे रखी। किसके अकॉर्डिंग नहीं दे रखी? एक्स वाई के अकॉर्डिंग हमें नहीं दी हुई है, हमें दे रखी है दिशा नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट, ये इसका ओरिजिन हो गया यहाँ पर। तो I cap, J cap, K cap ये तो हम यूज करते हैं एक्स वाई और जेड डायरेक्शन के लिए। जब हमें नॉर्थ, ईस्ट, वेस्ट, साउथ इस प्रकार से सिस्टम दिया गया हो तो उस सिस्टम में हम I cap, J cap, K cap कैसे निकालते हैं, कैसे इसको डिफाइन करते हैं। तो सबसे पहले तो हम सिंपल तरीके से इसको सीखेंगे। तो देखिए, सबसे पहले तो यहाँ पर मान लिया कि ये एंगल इतना दिया हुआ है 45 डिग्री दिया हुआ है, तो इसकी जो पोजीशन, ये position vector हो गया, मान लो क्या हो गया, position vector. तो इसको कैसे लिखा जाए, ये डायरेक्शन क्या होगी, ये आई कैप होगी, जे कैप होगी, क्या होगी? क्योंकि ईस्ट नॉर्थ है, वेस्ट है, साउथ है, इसमें हमें क्या पता कि एक्स आपका एक्स एक्सिस है, वाई एक्सिस है, कैसे है। हमें दे रखा है नॉर्थ ईस्ट है, वेस्ट है, साउथ है, तो इसको कैसे लिखूं कि यहां से एंगल बन रहा है और इस प्रकार से वो चल रहा है, यानी कि यहां से कोई पार्टिकल ऑब्जेक्ट चल रहा है इस प्रकार से कि इसके साथ में एंगल बना रहा है 45, इसके साथ में 45 बनेगा क्योंकि दोनों, दोनों के बीच में एंगल 90 है। हमने 45 लिया तो 45 ये है, 45 ये है। तो इसको हम कैसे रिप्रेजेंट करें? तो इसको रिप्रेजेंट किया जाता है नॉर्थ और ईस्ट दोनों के बीच में, तो इसको लिखा जाता है नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन। क्या लिखा जाता है? North east. ऐसे मान लो कि यहां पर एंगल बन रहा है, ये एंगल हो गया, जैसे ये एंगल ले लिया 45 डिग्री, तो इसको क्या लिखा जाएगा?
इसको क्या लिखें हम? अब इसको आई कैप जे कैप क्या लिखें? जैसे इसको लिखा हमने नॉर्थ और ईस्ट लिखा, ऐसे इसको भी क्या लिखा जाएगा? इसको लिखा जाएगा नॉर्थ वेस्ट लिखा जाएगा। क्या लिखा जाएगा? North west. ऐसे ही इधर आपका ये 45 डिग्री एंगल है तो इसको क्या लिखेंगे? साउथ वेस्ट लिखेंगे। ऐसे ये हो तो इसको क्या लिख देंगे हम? यहाँ पर इसको लिखेंगे साउथ ईस्ट, यदि ये एंगल कितने डिग्री का हो? 45 डिग्री का। ये तो सिंपल हो गया। यदि एंगल 45 डिग्री हो तब तो हम ऐसे लिखते हैं, लेकिन जरूरी थोड़ी है कि हर बार एंगल हमारे पास 45 डिग्री का ही हो, चेंज भी हो सकता है, 30 डिग्री हो सकता है, 37 डिग्री हो सकता है, 60 डिग्री हो सकता है। जरूरी नहीं कि हर बार हमारे पास एंगल 45 डिग्री ही हो। तो उसको कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, तो उसको कैसे हम लिखते हैं, कैसे हमें क्वेश्चन लिखा हुआ मिलता है जिससे हम समझ सकें कि उसका मीन्स क्या है एक्चुअल में। तो देखिए यहाँ पर मैं दोबारा इसको रिपीट करता हूँ कि ये नॉर्थ हो गया, ये ईस्ट है, ये साउथ और ये वेस्ट। और अब एंगल हमें दिया गया, ये एंगल मान लो कितने डिग्री है, 30 डिग्री है। तो अब इसको क्या डायरेक्शन लिखा जाए, नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ के अकॉर्डिंग क्या लिखा जाए। यदि एक्स वाई एक्सिस होता तो उसके अकॉर्डिंग हम आई कैप जे कैप वो लिख देते। फिर इसका यूज भी करेंगे हम कि हमें एंगल दे रखा है और उसके लिए हमें कैसे रिजोल्यूशन उसका करना है, ठीक है। लेकिन ये चीज़ बेसिक है, ये चीज़ हमें आनी चाहिए। तो इसको क्या लिखा जाए भाई, अब ये 30 डिग्री है, 45 डिग्री होता है तब तो हम सीधा लिख देते हैं नॉर्थ ईस्ट लिख देते। तो इसको लिखा जाएगा, क्या लिखा जाएगा, 30 degree north north of east. क्या लिखा जाएगा, 30 डिग्री नॉर्थ ऑफ ईस्ट, यानी कि ईस्ट से कितने डिग्री, 30 डिग्री घूमना है किधर, नॉर्थ की ओर। क्या मीन्स हुआ इसका, इसको क्या लिखा गया, 30 डिग्री नॉर्थ ऑफ ईस्ट, यानी कि ईस्ट से 30 डिग्री चलिए किधर, नॉर्थ की ओर। ऐसे इसको दूसरा मेथड भी क्या लिख सकते हैं, ये एंगल 30 है तो ये एंगल कितना बनना है, ये 60 डिग्री बनना है, ये कितनी डिग्री, 60 डिग्री। तो इसको क्या लिख सकते हैं, इस कंडीशन में यदि 60 डिग्री लिखेंगे तो इसको लिखेंगे 60 degree east east of north. क्या लिखेंगे, 60 डिग्री ईस्ट ऑफ नॉर्थ। ये हमें पता होना चाहिए। जैसे मान लो ये, ये एंगल हमें दे दिया, ये एंगल दे दिया मान लो 37 डिग्री, कितना दे दिया, 37 डिग्री। तो इसको कैसे लिखें, तो इसको लिखा जाएगा, तो याद रखना हमें जाना है साउथ से किधर, वेस्ट की ओर। जिधर हम जा रहे हैं उसको पहले लिख दो। यहां पर भी ऐसे तो किया हमने कि यहां से ईस्ट से हम नॉर्थ में जा रहे हैं, तो हमने लिखा 30 डिग्री नॉर्थ ऑफ ईस्ट, ठीक है। तो इसको भी हम क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं 37 डिग्री वेस्ट west of south ये लिखा जा सकता है। क्या लिखा जा सकता है? Thirty degree, sorry, thirty seven degree west of south, यानी कि साउथ से कितने डिग्री, 37 डिग्री चलना है किधर, वेस्ट की ओर। ऐसा क्वेश्चन में लिखा हुआ मिलता है, इसलिए वहां कंफ्यूज, वहां आई कैप जे कैप न दे करके हमें ऐसे दे दिया जाता है क्वेश्चन में कि 37 डिग्री वेस्ट ऑफ साउथ हमें चलना है। जैसे दे दिया मान लो 5 मीटर पर सेकेंड ये दे दिया, और ये दे दिया angle 30 degree north of east, इस प्रकार से ये दे दिया। अब इसको कैसे समझे, यहाँ आई कैप जे कैप थोड़ी दे रखा है, नहीं दे रखा ना, हमें इसमें भी नहीं दे रखा, हमें इसमें मैग्नीट्यूड दिया हुआ है। तो ये कंडीशन जो है इसके अकॉर्डिंग हम लिखेंगे, इसके अकॉर्डिंग हमें लिखना पड़ेगा, ठीक है। जैसे इसको ही लिखना चाहें हम तो कैसे लिखें इसको, तो यहां पर क्या दिया हुआ है, नॉर्थ ऑफ ईस्ट, यानी कि ईस्ट से कितने डिग्री, 37 डिग्री चलना है, किधर, नॉर्थ की ओर। तो इस प्रकार से हम इसको बनाएंगे। जो स्केल है वो मीटर पर सेकंड में हम ले लें तो ये हो गया 5 मीटर पर सेकंड, और ये एंगल हो गया 37 डिग्री, ये हो गया ईस्ट और ये हो गया नॉर्थ। तो इसी को तो लिखा हमने, इसको क्या लिख देंगे, 37 डिग्री नॉर्थ ऑफ ईस्ट, ये लिखेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से हमें चलना है। तो ये ध्यान में होना चाहिए किस प्रकार से रेजुलेशन कहते हैं। रेजुलेशन क्या, डायरेक्शन, यदि आई कैप जे कैप न दे करके इस प्रकार से दे दिया जाएगा तो वो भी हमें आना चाहिए, ठीक है। अब हम आगे बात करें, रेजुलेशन की बात कर रहे थे यहाँ पर, Resolution of vector, ठीक है। तो उसके लिए हम कुछ क्वेश्चन करते हैं जिससे हमें क्लियर हो जाए। तो इसके लिए एक एंगल है जो हमें याद होना चाहिए, उसकी वैल्यू, ताकि बार बार में, क्योंकि ऐसे कंपटीशन एग्जाम में सीधे एंगल नहीं दिए जाते, थोड़े से अलग दिए जाते हैं। तो पहला एंगल ट्राइंगल दिया हुआ है, उसमें एंगल हमें गिवन है, जैसे ये 37 डिग्री, कितने डिग्री है, 37 डिग्री। तो ये जो वैल्यू होगी ये होगी 5, ये होगी 4 और ये होगी 3। याद रखना, यदि एंगल 30 डिग्री दिया हुआ हो, ये एंगल 90 डिग्री हो गया, तो इसमें जब यूज करेंगे, सॉल्व करेंगे, तो इसकी वैल्यू 4, इसकी 3 और इसकी 5, यानी कि बेस तो 4, परपेंडिकुलर 3 और हाइपोटेनियस 5 यूज किया जाता है। अब इससे हम वैल्यू निकालें, जैसे cos 37 degree कितना होगा, साइन 37 डिग्री। तो cos क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस। तो बेस कितना है इसका, बेस है 4 और हाइपोटेनियस कितना है 5। तो ये किसकी वैल्यू हो जाएगी, cos 37 degree की। ऐसे ही साइन 37 डिग्री निकालें तो वो क्या होगा, वो होगा परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस।
थ्री अपॉन फाइव। ये किसकी वैल्यू हो जाएगी, साइन थर्टी सेवन डिग्री। ऐसे ही टेन की निकाल सकते हैं कोट। तो ये याद होना, ये एक कॉमन ट्राइंगल है जिसमें एंगल कितना हो, थर्टी सेवन डिग्री। ऐसा ही दूसरा एक और है, यदि दोनों में कि ये एंगल मान लो फिफ्टी थ्री डिग्री हो, तो उस कंडीशन में ये तो फाइव ही रहेगा, ये क्या रहेगा फाइव, ये इंटरचेंज हो जाएंगे, ये थ्री हो जाएगा और ये फोर हो जाएगा, ठीक है। तो ये दो एंगल के लिए वैल्यू हमें याद होनी चाहिए। कंपटीशन एग्जाम में ऐसे काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए हैं जिसमें एंगल फिफ्टी थ्री डिग्री और थर्टी सेवन डिग्री था, तो उसमें हमें याद होना चाहिए कि ये हर कंडीशन में फाइव रहता है, जब ये थर्टी सेवन डिग्री है तो ये फोर, ये थ्री, और इसमें जैसे फिफ्टी थ्री हो जाएगा ये उल्टा हो जाएगा, ठीक है। ये नॉर्मल सी चीज़ है, ये याद होनी चाहिए। अब हम क्वेश्चन करें तो क्वेश्चन के लिए मान लो कि हमें दिया गया है, क्वेश्चन दिया गया है कि कोई पर्सन है, जैसे मान लो राहुल है, कौन है, राहुल, राहुल है क्वेश्चन में हम ले मान लो राहुल, राहुल, ठीक है, मूविंग कर रहा है, रनिंग कर रहा है फाइव मीटर पर सेकेंड की स्पीड से क्या कर रहा है, रनिंग कर रहा है, क्या कर रहा है, रनिंग कर रहा है, फाइव मीटर पर सेकेंड की स्पीड से रनिंग कर रहा है। और हमें दे दिया मान लो थर्टी सेवन डिग्री, क्या दे दिया थर्टी सेवन, या इसको छोड़ दो, इसका बाद में यूज करेंगे एंगल, रनिंग कर रहा है। तो हमें यहाँ पर जो दिया हुआ है वो क्या दे रखा है, मैग्नीट्यूड दे रखा है। हमें क्या दे रखा है, मैग्नीट्यूड दे रखा है। और हमें पूछा गया है कि हमें उस वेक्टर की वैल्यू बताइए, यानी कि वेलोसिटी है, वेलोसिटी की वैल्यू बतानी है किसमें, आई कैप और जे कैप की फॉर्म में हमें बतानी है। जबकि हमें तो ओनली क्या दे रखा है, मैग्नीट्यूड। जैसे पहले लास्ट लेक्चर में हमने किया था, मान लो वेक्टर हमें दे रखा था vector A equals to two I cap plus three J cap, और हमने कहा कि इसका मैग्नीट्यूड निकालो, तो मैग्नीट्यूड हमने निकाला था, इसका कितना आया था, इसका स्क्वायर किया था सीधा, तो टू का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा, अंडर रूट फोर प्लस नाइन, यानी कि अंडर रूट थर्टीन, ये मैग्नीट्यूड आ गया। अब हमें क्या दे रखा है, हमें वैल्यू दे रखी है फाइव मीटर पर सेकंड। अब आई कैप जे कैप की फॉर्म में नहीं दिया हुआ, तो हमें इसको आई कैप और जे कैप की फॉर्म में लेकर के आना है, ऐसा क्वेश्चन भी दिया जा सकता है। तो इसको कैसे हम सोल्व करें, ठीक है, तो ये सोल्व करना हमें आना चाहिए। तो कैसे इसको सोल्व करें, देखिए मान लो कि एंगल भी दे रखा है हमें कुछ इस टाइप से, तो ये हमें कंडीशन दे रखी है, ये कंडीशन दे रखी है, ठीक है। हमें दिया हुआ है कि ये जो वैल्यू है ये थर्टी सेवन डिग्री के ऊपर है, कितने डिग्री पे, थर्टी सेवन, रनिंग कर रहा है थर्टी सेवन डिग्री, ये हो गया, इसको क्या लिखेंगे हम, थर्टी सेवन डिग्री नॉर्थ, ये ईस्ट हो गया, ये साउथ हो गया, सॉरी साउथ लिख दिया, ये नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया और ये वेस्ट हो गया।
तो क्वेश्चन क्या था कि वो मूव कर रहा है, तो यानी कि ये वैल्यू हमें दे रखी है, कितनी दे रखी है, 5 मीटर पर सेकेंड मैग्नीट्यूड दिया हुआ है। अब हमें इसके कंपोनेंट करने हैं, क्या करने हैं, कंपोनेंट करने हैं, यानी कि आई कैप और जे कैप की फॉर्म में इसको हमें लेके आना है। अब हमें ना तो आई कैप दे रखा ना वाई जे कैप दे रखा है, ना एक्स एक्सिस है ना वाई एक्सिस है, हमें तो इसमें दे रखा है सिस्टम में। बताया था कि ऐसा सिस्टम भी हमें दिया जा सकता है, तो उसको सोल्व करने का मेथड हमें आना चाहिए। तो इसी को हम Resolution of vector से यूज करेंगे। तो ये चीज क्लियर हो जाएगी। उसके बाद में Resolution of vectors क्या है, एक तरह से Resolution ऑफ वेक्टर ही हम कर रहे हैं, अभी जो कर रहे हैं वो Resolution of vectors ही है। लेकिन जब ये चीज हमें क्लियर हो जाएगी, जो हम प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं, ये मेथड पता लग जाएगा, तो फिर रेजोल्यूशन वो कुछ भी नहीं है, बिल्कुल सिंपल सा है। फिर तो ये चीज हमें क्लियर होनी चाहिए। तो हमें बताना है कि इधर कितना है और इधर कितना है, यानी कि आई कैप और जे कैप। तो इसको हम डिनोट कर लें इस प्रकार से कि ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, ये आई कैप और ये जे कैप, ऐसे मान लें। तो इधर मान लें कि इधर जो वैल्यू है वो कितनी है, एक्स, और इधर वैल्यू कितनी है ये मान लो वाई। तो इसको वेलोसिटी मान रखा है, क्या मान रखा है, वेलोसिटी। तो इसको मैं ऐसा लिख सकता हूं, vector v equals to x i cap plus y j cap, यानी कि इसको कंपेयर कर रहे हैं इसके साथ में। इधर चलेंगे तो प्लस एक्स एक्सिस, यदि नीचे चलेंगे तो माइनस वाई एक्सिस में गए, ठीक है, ऊपर चले तो वाई एक्सिस, ऐसे इसके अकॉर्डिंग इसको हम सॉल्व करेंगे। तो ये हमें मानना पड़ेगा कि ये इसके इक्विवेलेंट है, ठीक है। तो यहां पर हमें दिया गया है कि ये वैल्यू कितनी है, एक्स, हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है। ये कौन सी डायरेक्शन में, ईस्ट में है, लेकिन यहाँ पर आई कैप से हमने इसको डिनोट कर दिया। इधर गए ये वाई वैल्यू है, इसकी वैल्यू भी हमें निकालनी है। कैसे निकालें, एंगल हमें दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, एंगल दिया हुआ है। तो इसको हमने लिखा vector v equals to x i cap plus y j cap. अब हमें ये v की वैल्यू कितनी होगी, इसका मैग्नीट्यूड हमें 5 दे रखा है, कितना दे रखा है, 5। तो कैसे सोल्व करें, तो देखिए यहां पर मैं कोस थीटा निकालता हूं, कोस 37 डिग्री, क्या निकालना है, कोस 37 डिग्री। तो कोस 37 डिग्री यदि यहां से निकालना चाहें तो कोस क्या होता है, कोस होता है बेस अपॉन हाइपोटेनियस। क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस। तो यहां पर बेस तो क्या है, एक्स, और हाइपोटेनियस कितना है, 5। तो क्या लिखा जा सकता है, cos 37 degree equals to x upon 5, ये लिख सकते हैं। तो x equals to कितना आ गया, x equals to आ गया, इधर मल्टीपल कर दूं तो 5 cos 37 degree ये आ गया। अब मैंने आपको ट्राइंगल बताया था, इसीलिए बताया था कि ये वैल्यू हमें यूज होगी, इसलिए आपको याद रह जाए। ये 37 डिग्री, ये वैल्यू 5 थी, ये 3 थी और ये 4। तो इस ट्राइंगल से यदि मैं cos 37 निकालूं तो अभी अभी लिखा था cos 37 degree कितना आया था, 4 अपॉन 5, यही तो आया था।
Base upon hypotenuse four upon five. तो यानी कि कोस थर्टी सेवन डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, फोर अपॉन फाइव। तो यहाँ लिख सकता हूँ, तो x equal to कितना आ जाएगा, five into four upon five, five से फाइव कैंसिल, तो x कितना आ गया, फोर, यानी कि x की वैल्यू हमें मिल गई। अब हमें किसकी निकालनी है, y की वैल्यू निकालनी है। किसकी वैल्यू निकालनी है, y की। तो y की वैल्यू निकालने के लिए हम क्या करें, साइन निकाल दें, साइन सॉल्व कर लें, साइन थर्टी सेवन डिग्री क्या सॉल्व कर लें, साइन। तो इधर लिख रहा हूं मैं साइन थर्टी सेवन डिग्री कितना होगा, साइन थीटा क्या होता है, इस ट्रायंगल की हम बात करें, इस ट्रायंगल में तो साइन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। परपेंडिकुलर क्या है यहाँ पर, y है, sorry perpendicular upon hypotenuse, base बोल दिया, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। परपेंडिकुलर कितना है, y, और हाइपोटेनियस फाइव, तो y upon five. ये क्या हो गया, साइन थर्टी सेवन डिग्री। तो y equal to कितना आ जाएगा, five into sine thirty seven degree, ये आ गया। ठीक है, अब हमें निकालना है किसकी वैल्यू, साइन थर्टी सेवन डिग्री। ये डायग्राम बना हुआ है, ये वैल्यू पहले बता दी थी मैंने कि याद रखना जब थर्टी सेवन डिग्री हो तो ये फाइव होगा, ये थ्री और ये फोर, यानी कि ये जो बेस होगा वो फोर होगा, परपेंडिकुलर थ्री होगा, हाइपोटेनियस फाइव होगा। कब, जब एंगल कितना हो, थर्टी सेवन डिग्री हो। अदरवाइज आप सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन ये मेथड इजी है, याद हो जाएगा अगर इसको याद कर सकते हैं। तो यहां से अब इससे हम वैल्यू निकालें, साइन थर्टी सेवन डिग्री कितना हो जाएगा, perpendicular upon hypotenuse three upon five. तो ये वैल्यू यहां यूज कर लूं तो यहां से y की वैल्यू कितनी आएगी, देखिए y equal to हमारे पास आएगा five into sine thirty seven degree. Sine thirty seven degree कितना है, थ्री अपॉन फाइव। ये इससे कैंसिल हो गया तो y equal to कितना आ गया, थ्री। तो अब हमें वैल्यू x की भी मिल गई, x की कितनी है फोर और y की कितनी है थ्री। तो अब मैं इस वैल्यू जो हमें दे रखा था कि हमें दिया हुआ था राहुल है वो फाइव मीटर पर सेकंड की स्पीड से नॉर्थ से ईस्ट की ओर थर्टी सेवन डिग्री पर जा रहा है, thirty seven degree north of east में रनिंग कर रहा है, और किस स्पीड से, फाइव मीटर पर सेकंड की स्पीड से। तो उसको किसमें, वेक्टर फॉर्म में लिखना है, आई कैप जे कैप की फॉर्म में। तो उसके लिए हमने क्या माना, vector v equal to x i cap plus y j cap. X और y की वैल्यू हमें निकालनी थी, तो x की वैल्यू हमने निकाली कितनी आई, फोर, y की कितनी आई, थ्री। तो अब जो वेक्टर होगा जो हमें दिया हुआ है उसकी जो स्पीड दे रखी है, क्या दे रखी है, स्पीड हमें दे रखी है, उस स्पीड के अकॉर्डिंग यदि उसको हम लिखना चाहें वेक्टर फॉर्म में तो कितना आ जाएगा, x की value four i cap plus y की वैल्यू कितनी है थ्री, तो थ्री जे कैप। ये वेक्टर फॉर्म आ गया जो हमें दिया हुआ था। हमें ओनली मैग्नीट्यूड और एंगल दे रखा था, और एंगल भी एक्स एक्सिस वाई एक्सिस में हमें नहीं दिया हुआ था। ठीक है, तो इस प्रकार से हम यदि हमें इस प्रकार से दिया हुआ हो तो उसको हमें आई कैप जे कैप में लिखना आना चाहिए, और यदि ये दिया हुआ हो तो उसका मैग्नीट्यूड भी हमें निकालना आना चाहिए। यदि इसका मैग्नीट्यूड हम निकालते हैं तो मैग्नीट्यूड निकालेंगे तो कितना आएगा, जो वैल्यू है उसका एंड रूट का स्क्वायर यानी कि फोर का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर, सीधा सा कर दो, इसका स्क्वायर इसका स्क्वायर ऐड कर दो एंड रूट लगा दो, तो कितना हो जाएगा सिक्सटीन प्लस नाइन कितना हो गया रूट ट्वेंटी फाइव, कितना आ गया फाइव आ गया। यही तो दिया हुआ है मैग्नीट्यूड, कितना दे रखा है फाइव मीटर पर सेकंड तो उसकी यूनिट है, लेकिन मैग्नीट्यूड कितना हमारे पास फाइव, तो इसको सॉल्व करेंगे तो यही हमें मिलने वाला है। तो कहने का मीन्स ये है कि यदि हमें मैग्नीट्यूड दिया हुआ हो, क्या दिया हुआ हो, मैग्नीट्यूड दिया हुआ हो, तो उसके, उसको हमें कन्वर्ट करना आना चाहिए आई कैप और जे कैप के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो इसी में हम यूज करेंगे किसका, Resolution of vectors का। तो यहां पर देखिए हमने जो यहां सॉल्व किया इस प्रकार से, मान लो कि ये एंगल हमें दिया हुआ था थर्टी सेवन डिग्री, कितना दिया हुआ था थर्टी सेवन डिग्री के इक्वल। ये स्पीड हमें दे रखी थी फाइव और ये हमने निकाल लिया फोर आ गया और ये कितना आ गया थ्री आ गया। तो अब इसको मैं इस प्रकार से रिप्लेस कर दूं यदि कि ये कोई मैग्नीट्यूड दिया हुआ है, यानी कि ये मैग्नीट्यूड ही तो था, इसको मैं मैग्नीट्यूड लिख दूं, तो ये जो हो ये इसको मैं क्या लिख सकता हूं, ये एंगल थीटा हो, मान लो ये एंगल थीटा हो, यहाँ तो थर्टी सेवन है, यानी कि अब इसी को हम कन्वर्ट कर रहे हैं इस प्रकार से, एक फॉर्मूला हम लिख रहे हैं कि हमें अलग अलग सॉल्व करने की रिक्वायरमेंट नहीं होगी फिर। तो ये एक्स मान लिया और ये क्या मान लिया, वाई मान लिया हमने, क्या मान लिया, ये एक्स और ये वाई, जैसे अभी माना था। तो एक्स को क्या लिख सकता हूं, वाई को क्या लिख सकता हूं, तो यहां पर आप चेक करोगे तो यहां पर यदि मैं लिखना चाहूं कोस थीटा, तो कोस थीटा कितना आएगा, एक्स अपॉन एम आएगा। क्या आएगा, x upon m, base, base upon hypotenuse, cos theta यही होता है। तो x कितना आ गया, एम कोस थीटा, कितना आ गया, एम कोस थीटा। ऐसे यदि मैं साइन थीटा निकालना चाहूं तो साइन थीटा कितना आ जाएगा, वाई अपॉन एम, यानी कि वाई कितना आ गया, एम साइन थीटा। एम का मीन्स है यहां पर जो हमें वैल्यू दे रखी है वो मैग्नीट्यूड है, जैसे फाइव है तो ये मैग्नीट्यूड है, तो इसका मीन्स है मैग्नीट्यूड लिख रहा हूं मैं यहां पर। कोई भी वेक्टर है उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड ये होगा। तो यहां पर ये एंगल है। तो अब फाइनली हम क्या लिख सकते हैं, हम फाइनली ऐसा लिख सकते हैं कि जो हमें वैल्यू दे रखी है और उसको सॉल्व हमें करना पड़े तो हम इस प्रकार से इसको रिप्लेस कर सकते हैं कि ये एंगल दिया हुआ हो थीटा, ये मैग्नीट्यूड हो गया, तो ये जो x हमने लिया वो x किसके इक्वल है, m cos theta, यानी कि ये m cos theta आ जाएगा और ये वाला कंपोनेंट क्या आ जाएगा, ये कंपोनेंट y है, y कितना आएगा, m sin theta, कितना आ जाएगा, m sin theta. तो कहने का मीन्स ये है कि यदि हमें मैग्नीट्यूड दिया हुआ हो, क्या दिया हुआ हो, हमें मैग्नीट्यूड दिया हुआ हो, तो हमें उसको आई कैप जे कैप में यदि तोड़ना है, फैक्टर उसको बनाने हैं, तो दो फैक्टर बनेंगे, एक तो कोस थीटा का बनेगा और एक साइन थीटा का। दूसरा इसमें ये याद रखना कि जो मैग्नीट्यूड है उसको मल्टीपल हमने कोस और साइन से कर रखा है।
तो कोस किधर आएगा, साइन थीटा किधर आएगा, एंगल कुछ भी हो सकता है। तो याद रखना जिस एक्सिस के साथ में, जैसे इसके साथ में एंगल बन रहा है थीटा, तो जिसके साथ में जिधर एंगल बन रहा है उधर हम लिख देंगे कोस थीटा फैक्टर, और उसके दूसरी ओर यानी कि कोस जिधर थीटा पास में होगा, जिस एक्सिस के पास में होगा उसको कोस थीटा लिख देते हैं, और दूर वाले उसको क्या लिख देंगे, साइन थीटा। इस प्रकार से हम रिजोल्यूशन करते हैं किसका, Vectors का। तो अब हमारे जो प्रॉब्लम है उसमें हम सीधा यूज कर सकते थे, क्या यूज कर सकते थे, हमने अलग अलग इसको सोल्व किया तो यहाँ सीधा लिख सकते थे फाइव कोस थर्टी सेवन डिग्री, इसको लिख सकते थे फाइव साइन थर्टी सेवन डिग्री। अब ये वैल्यू हमें याद है तो ये वैल्यू निकल गई और ये वैल्यू निकल गई। वो प्रॉब्लम सॉल्व इसीलिए की गई थी जिससे आपको ये चीज क्लियर हो जाए, ठीक है। ये चीज क्या है कि यदि हमें मैग्नीट्यूड दिया हुआ है और उसका हमें क्या करना है, इधर लेना है, एंगल यहाँ बनना है, तो हम उस मैग्नीट्यूड को दो फैक्टर में डिवाइड करेंगे, जिसमें से एक तो होगा साइन थीटा फैक्टर और एक होगा कॉस थीटा फैक्टर, जो इस प्रकार से हम यूज करते हैं। तो ये हमारा आज का लेक्चर था जिसमें हमने Resolution of vectors के बारे में डिस्कशन किया, कुछ प्रॉब्लम सॉल्व की। अगले लेक्चर में और प्रॉब्लम हम सॉल्व करेंगे किससे बेस्ड, Resolution of vectors पे, कैसे मैथमेटिकली इसको सोल्व किया जाता है, जिससे और अच्छे से हमें क्लियर हो जाए। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।